जाहिंद इस वक्त मैं शौरेधाम शौरेस्थल देरादुन में हूँ गड़ी केंट पे और आप मेरे पीछे देख रहे हैं आपको दिखाता हूँ अन्नोन शोल्जा यह हमारे जो वीर सैनिक हैं जो गुम नाम है कहीं पट उनकी छाप उनका पराकरम उनकी वीरता आज भी इस शौरेस्थल पर अंकित है आज यहां पर आया हूँ कभी कभी मन करता है और मैं ऐसे ऐसी जंगवे पर आ जाता हूँ जब मैं नेवी में था तो तब भी बहुत सारी ऐसे प्लेसिस पर मैं विजिट करता था जहांसे मुझे मोटिवेशन मिले पेड़ना मिले जो मैं काम इस वकर रहा हूँ रिटार्मेंट के बाद उसको और श इनका मार्ग दर्शन करता रहूं उनको मोटिवेट करता रहूं और इस से अच्छी जंगा कोई और हो नहीं सकती कि मैं आज आकर अपने दिल की बात एक बार फिर शेयर करूं आप लोगों के साथ पैरेंट्स के साथ स्टुडेंट्स के साथ जो भी अपना फूचर इने न हजारों हजारों हमारे जो असली नायक हैं रियल हीरोज हैं उनके नाम अंकित हैं याँ पर मिक 29 का मॉडल है टैंक हैं शिप हैं और एक ना खत्म होने वाला ना मिटने वाला ज़जबा है जो यहां आकर जनम लेता है बार-बार दिल में हिर्दे में थौट्स में और मोटिवेट करता है कि जब तक जिन्दगी है जब तक सांसे चल रही है जिस तरह से पहले मैंने इंडिनेवी में देश की सेवा की आप आने वाली इंगेस्टर को मोटिवेट करता रहूँ कि बहुत सारे लोग पिकनिक के लिए अलग-अलग जगे जाते हैं घुमने के लिए अलग-अलग लोकीशन पर जाते हैं बट मेरे लिए सैने धाम से अच्छी जंगा कोई नहीं होती तेकि मुझे हमेशा यहाँ पर आकर सुकून मिलता है कुछ करने की पेड़ना मिलती है और एक उर्जा मिलती है तो दियर स्टुडेंट्स ये सब के बस की बात नहीं है कि अपने जिन्दगी में कुछ अलग करने का सोचा होता है कुछ कुछ गरने का सोचा होता हो आज जो मेरा यए वीडियो देख रहे हैं जो मुझे सुन रहे हैं आप भी उनमें से कुछ जरूर होँगे बट असमंजस रहता है कि किस तरह से इंडियन आफोर्स जोईन की जाए किस तरह से प्रिपरेशन की जाए किस दिशा में इस डिरेक्शन में चला जाए कि आप अपने मकसब को प्राप्त कर सके और आप भी उनिफॉर्म पहन कर दिए इसकी सेवा कर सके तो बच्चों घुषर पराने का नहीं है अताश होनी के ज़रूरत नहीं है और रास्ता दिखाने के लिए संदीप सर्की अकैडमी संदीप सर्दूर्ण फरस अकैडमी हमेशा की तरह आपके साथ है इसलिए 19 सालों में आपने देखा होगा हजार हजारों स्टुडेंट आज इंडिनार फोर्स में च ेरे इच्छी जिन्देगी बीटा रहे हैं इसी अब आपकी बारी है करना क्या है कि करना यह है कि आपको सही मार्ण दर्शन लेना आपका पोच सहीओ आपको रास्ता दिखाने वाली सश्था सहीओ जिसका मोटीवेशन पहसा कमाना नहीं जिसका लक्ष वो जरूरों ज़ज के लिए एक दिन अपने प्राणों की आहोती देने से भी पीछे ना हटे वो जुनून वो जजबा वो फीलिंग्स आपको ऐसी संस्ता से मिलेगी जहां पर बहुत सारे इंडियन आम फोर्से से रिलेटेड लोग हो जिनका एक्स्पिरेंस हो जिनकी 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 उसमें गु हो इंडियन आर्मी हो या इंडियन एर फोर्स हो सर्विस बिफोर सेल्फ यह लोगों नेशनल डिफेंस अकैडमी का है जो इंजिनिंग या मेडिकल या क्लैट या कोई ग्रेजिएशन पोच ग्रेजिएशन ऐसी जंगों पर जाना चाते हैं उनके लिए यह नहीं है सर्विस बिफोर सेल्फ यानि कि अपने से पहले अपने देश के लोगों के लिए अपने देश के लिए सोचना ही एक सच्चे और उस यूवक का पहला करतव्य और पहला थौट होती है जो इनिफॉर्म बेहना चाहता है कभी कभी बहुत सारे स्टुडेंट कहते हैं सर मोटिवेशन की कमी है रास्ता नहीं मालूम कैसे जाना है तो मैं उनका उनको हमेशा से एक चीज कहता आया हूं और आज आपको भी वही कह रहा हूं मोटिवेशन अगर आपको लगता कम है तो इंडियन आम फोर्सेस की जो इनिफॉर्म पहने किसी युवक्या युक्ति को देखें कोई ऐसी मूवी देखें जिसमें देश सेवा की भावना भरी भी हो कोई ऐसी बुक पढ़ें जिसमें यह सब चीजे बताई गई हूं यह समधित एक्जाम्स की त्यारी करें और राइट डिरेक्श में प्रपेशन करें मगर उससे पहले सबसे जरूरी इंपोर्टन चीज यह है कि आप यह मत सोचें कि आपको लाकों रुपे कमाने हैं बड़ी-बड़ी गाडिया लेनी हैं बड़े-बड़े घर लेने आएं सब्सक्राइब करनी है अगर ऐसा है तो यू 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 कैंट सम्थिंग एल्स नौट डिफेंस नौट आर्मी नौट नेवी नौट एरफोर्स एरफोर्स आर्मी नेवी में जाने के लिए डिफ्रेंट फीलिंग चाहिए उसमें पैसा सुख सुविधास आपकी प्रात्मिक्ता ना हो आपका लक्ष्ट ना हो बाकि ऐसा नहीं है कि इंडियन आम फोर्स में किसी चीज की कमी है अच्छी सैलरीज पेपक्स और सबसे बड मिले तो इसलिए अगर आप डिफ्रेंट करना चाहते हैं कुछ अलग करना चाहते हैं तो यू मस्ट थिंक अबाउट इन आना फोर्सेज और जोइन देम बाकि कैसे करना यू करना विजिट आप वेपसाइट www.doondefenseacademy.com और अगर कोई और जानकारी चाहिए आपकी आपकी रहे अगर कोई जाएट करना जाहिए ये महाने इचाहिए ये मरहा में हमेशा से मानना नहीं तो बहुत सारे लोग जो आज इनियना आम फोर्सेज में या रिटायर हो चुके हैं वो पी अपने जिन्देगी बहतीन और बहतीन कर सकते थे बट उन्हों ने अलग सोचा डिफ शायद इसलिए आज वो सटिस्फाइए हैं खुशी है खुशी है उनको और सोसाइटी में उनका अलग रुतबा है अलग नाम है अलग पहचान है वो मैडल्स जो शरीर में जो इनिफॉर्म मेरे रहते हैं ड्यूरिंग सर्विस भी रिटार्मेंट के बाद भी वहर एक को नसी इसके लिए कुछ साकरिफाइस करने पड़ते हैं उस्तियाक करने पड़ते हैं तब जाके वह बैडिल्स मिलते हैं जो ता उम्र आपके साथ चलते हैं आपकी शरीर परहते हैं जैसे कि आप कहीं बार मेरे इनिफॉर्म पे भी शिविल क्लोथ में भी वह देखते होगी तो कुछ अलग करो कुछ हटके करो कुछ ऐसा करो कि आपको आपके पर आपके पैरंस को प्राउड हो आपके देश को प्राउड हो आपके कंट्री आपके रिष्टेदारों को आपके दोस्तों को प्राउड हो पीट से अलग रहो डिफिरेंट करो मेरा ये वीडियो ज्यादे से ज्यादा शेयर कर दो और कोशिश करो उस रास्ते पे चलने के लिए जहां पर चलकर बहुत सारे लोग आज इने आम फोर्सिस में हैं और नमन करो उन शोल्जर्स को जिनकी वजने से शायद हम शुरक्षित हैं थैंक यू बेरी मुच शेयर इस वीडियो जाहिन